नमस्ते, आज का लेक है चंडिगर एक सुन्दर शहर, ये पंजाबी भाषा में है, ये किसी की रिक्वेस्ट पे मैं बना रही हूँ, तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो कर ले और पास में लगे बैल आइकन को भी दबा दें, ताकि मेरे आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, तो चलिए शुरू करते हैं, लेक चंडिगर एक सुन्दर शहर, वंड तो पहला पंजाब दी राजदानी लाहोर सी, वंड तो बाद, ओ हिस्सा पाकिस्तान विच चला जान कारण राजदानी बनाऊं दी लोड जापी, इस लोड कारण उस समय इस शहर नू वियूंतिया गया, 1992 इस वीवतों इस दी उसारी दा काम अरंब्या गया, एक पाड़ां दे पैरां विच वस्या एक छोटा जया पिंड सी, एक पासे पह प्रांस दे परसिद आर्टी टैक लेकार बूजे ने बनाया, सारे शहर नू सेक्टरां विच बंडिया गया, हर सेक्टर विच नवे टंग दे खुले डुले मकान बनाई, एह जा करन समय पोन पाणी दा खास ख्याल रख्या गया, हर सेक्टर विच सारियां सहूलतां दा ख खास ख्याल रख्या गया, हर सेक्टर विच खेड़ां दे मेदान, मार्किट, खुलीयां, सडकां दा खास ख्याल रख्याल रख्या गया, एथे सुखना चील बनाई गई जो की शेर वासियां दे लई खिच दा कारण बनी होई है, शेर विच बन्या रोज गारडन हर खेड़े विच रहन दा संदेश दिन दा जापता है राक गार्डन विच पोँच के इंज जापता है जीवें कलाकार दी कलाकारी दी दुनिया विच ही पोँच गए होई ये एथो दिया परसिद इमारता सेक्टर 8, PGI, पंजाब युनिवस्टी आदी हन इनना इमारता विच गर्मिया विच खुली हवा आऊंदी है ते सर्दिया विच तूप आऊंदी है इनना इमारता दी सुंदरता देख दे ही बन दी है एथे दे परसिद बरजार 17 तो 22 सेक्टर विच हन जित्थे की हर परकार दा समान मिल सकता है 17 सेक्टर दा बसांदा अड़ा थोड़ी दूर ते बनिया हवाई अड़ा ते छट बीड आदी अपनी मिसाल आप ही हन चंडिगर्षेर सब तो साफ शेर है पारदा होर कोई शेर एनना साफ नहीं पानी दे निकास ले सारे शेर विच जमीन दे अंदर ही प्रबंद कित्ता होया है पारी वर्खा तो बाद वी बाकी शेरा वांग एथे चिकर दा नाम निशान नहीं हुन्दा ये शेर सेलानियां वास्ते खास खीचदा कारण है अपनी सुन्दरता कारण ये शेर हार एकदा मन मो लेंदा है तो ये था लेख चंडिगर्ड एक सुन्दर शेह या फिर आप इस लेख का नाम पंजाब की राजधानी चंडिगर्ड भी रख सकते हूँ ये दोनों ही तरह से आपका ये एक ही लेख काम आ जाएगा अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए शेर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और पास में लगे बैल आइकन को दबा दें ताकि मेरे आने वाली सभी वीडियो इसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए धन्यवाद